Hello everyone, welcome to Skill IQ. Skill IQ में आपका स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट चैप्टर जो कि है हमारा कंजंक्शंस, जो कि लेसन नंबर 19 है। तो कंजंक्शंस क्या होते हैं? देखिए, कंजंक्शंस एक प्रकार के कनेक्टर्स होते हैं जो कि सेंटेंसेस के को या वर्ड्स को कह लीजिए, ठीक है, उनको जो है कनेक्ट करते हैं और एक मीनिंगफुल जो है उसका एक आउटपुट जो है लेके आते हैं। Conjunction का डेफिनेशन की बात करें तो वो किस किस को जोड़ते हैं। A conjunction is a word which joins two or more than two words, phrases, clauses और सेंटेंसेस। मतलब कंजंक्शंस जो है एक ऐसा वर्ड होता है जो क्या करता है, दो या दो से ज़्यादा, दो हो सकते हैं, मिनिमम तो दो होंगे ही होंगे, मैक्सिमम दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो दो या दो से ज़्यादा वर्ड्स हो सकते हैं, फ्रेजेस हो सकते हैं, क्लोजेस हो सकते हैं और सेंटेंसेस हो सकते हैं, जिनको हमारे कंजंक्शंस या कनेक्टर्स जो है क्या करते हैं, जॉइंट करते हैं या जोड़ते हैं। फिर बात करते हैं, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप देखना चाहें तो वो जो है क्या है, ऐसे ही रख लेते हैं आज। तो क्या है, Veena and Shweta went to market. अब यहाँ पे जो एंड है वो हमारा एक क्या है, Conjunction है, ठीक है। क्यों है Conjunction? क्योंकि उसने जो हमारा वीणा है और श्वेता है, ठीक है, ये दोनों कहने के लिए दोनों नाउन हो गए, और नाउन में भी अगर गहराई में जाएं तो प्रॉपर नाउन हो गए। दोनों प्रॉपर नाउन्स को जो है इन्होंने एंड ने क्या किया है, जोड़ दिया है, कनेक्ट कर दिया है। तो हम क्या कहेंगे इस Conjunction, इसको एंड को हम क्या कहेंगे, Conjunction जो है कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल, और एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। I went to see him but he was not there. अब देखिए, I went to see him, see him ये एक अलग सेंटेंस है, प्रिंसिपल क्लोज आप इसको एक तरीके से कह सकते हैं या सेंटेंस कह लीजिए, ज़्यादा गहराई में नहीं जाना है। फिर दूसरा, he was not there, अब ये एक अलग सेंटेंस हो गया। तो दो सेंटेंसेस को जो है इसने क्या कर दिया, बट ने क्या कर दिया, जोड़ दिया। इनको हम Conjunction कहते हैं। इन शॉर्ट हम इन सभी वर्ड्स को अपने को कंजंक्शंस जो है हम कहते हैं। फिर हमारे सामने ये कुछ कंजंक्शंस दिए हुए हैं, 61 कंजंक्शंस दिए हुए हैं, ठीक है। ये जो है हमारे सारे के सारे कंजंक्शंस होते हैं और इनके आगे जो है शुरू में हमारा Conjunction दिया है, फिर अपना आ, कुछ हिंदी मीनिंग भी जो है उस Conjunction का दिया है, आप इनको देख सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आगे इन्होंने क्या कर दिया, इन्हीं सेम कंजंक्शंस को सेंटेंसेस में भी जो है एक तरीके से यूज करके जो है दिखा दिया, ठीक है। उनको हम कंजंक्शंस कहते हैं। ये देखिए सारे के सारे जो है हमें दिए हुए हैं।
फिर जो है हम बात करते हैं, यहाँ से हमारा इम्पोर्टेंट रोल शुरू हो जाता है अपने कंजंक्शंस का, ठीक है। ये देखिए काइंड्स ऑफ कंजंक्शंस, यानी कि कंजंक्शंस के प्रकार। कंजंक्शंस के होते हैं दो प्रकार, एक तो होता है कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस और एक होता है सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस, ठीक है। कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस और सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस। कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस किसको कहते हैं? देखिए, अगर ये कहा जाए कि इसका कोई डेफिनेशन होता है, जी बिल्कुल नहीं होता है, इसका कोई डेफिनेशन नहीं होता है, बस इसमें कुछ कंजंक्शंस का ग्रुप है हमारा जिसको हम कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस कहते हैं, और इसी प्रकार से हमारा सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस कहते हैं, जिनका कोई एक ग्रुप सा होता है, उनको हम सबऑर्डिनेटिंग और कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस में जो है क्या करते हैं, इक्वली डिवाइड करते हैं। For example and, but, or, nor, for, yet, so, as well as, either or, neither nor, both and, not only but also, only, then, therefore, no less than, otherwise or else, still, while, whereas, nevertheless, इन सबको हम जो है क्या कहते हैं, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस जो है कहते हैं। अ, इसके विपरीत अगर हम बात करें हमारे सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस की, तो सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस का जो है हमारा डेफिनेशन भी यहीं कहीं पे होना चाहिए। अरे भैया दे दो सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस, ये हमारा कोऑर्डिनेटिंग दे दिया, चलो कोई बात नहीं, कोऑर्डिनेटिंग के बारे में पूरा जान लेते हैं। इसी प्रकार से सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस जो है दे रखे हैं। फिर थोड़ा सा इसने कोऑर्डिनेटिंग के बारे में बताया है ताकि हम थोड़ा सा यह ध्यान रख सकें। मैंने क्या कहा था कि एक प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है, ठीक है, एक प्रॉपर इसका डेफिनेशन बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, बट थोड़ा सा इसके बारे में कुछ बताया गया है, उसके बारे में हम जो है थोड़ा सा जरूर जान सकते हैं। जैसे कोऑर्डिनेट का मतलब होता है, देखिए कोऑर्डिनेट का मतलब होता है एक जैसी चीज़, एक जैसी, अ, गुणों वाला, एक जैसी क्वालिटीज़ का, और इनका हम यूज़ करते हैं दो एक जैसी चीज़ों को जो है आपस में जोड़ने के लिए, एक जैसी चीज़ों को, थिंग्स। अब उस थिंग्स में हमारे नाउन्स भी शामिल हैं, उसमें हमारे फ्रेजेस भी शामिल हैं, उसमें हमारे क्लोजेस भी शामिल हैं और उसमें हमारे सेंटेंसेस भी शामिल हैं। बस एक जैसी चीज़ें होनी चाहिए, एक जैसी क्वालिटीज़ होनी चाहिए। उन दोनों चीज़ों को जोड़ने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, अपने कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस का यूज़ करते हैं। फिर उसने कुछ कहा है, अ, समान फंक्शंस वाले वर्ड्स को जोड़ने के लिए हम जो है किसका यूज़ करते हैं, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस का यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल एंड के बारे में तो देख ही लिया, कोई और देख लेते हैं। देखिए my father is poor but honest. अब यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, ये तो इसने लगा के बता दिया, नहीं तो हम अपनी तरफ से लगाते, है ना। यही इस बुक में खास बात है, इस बुक में यही खास बात है। क्या है, पुअर और ऑनेस्ट ये दोनों होते हैं एडजेक्टिव्स, जैसा कि यहाँ पे नीचे भी बताए गए हैं, ठीक है, ये होते हैं एडजेक्टिव्स। अब बट जो है हमारा वो कोऑर्डिनेटिंग Conjunction है, तो वो कोऑर्डिनेटिंग Conjunction क्या करता है, एक जैसी चीज़ों को डिफ्रेंशिएट, डिफ्रेंशिएट नहीं करता, सॉरी, एक जैसी चीज़ों को जो है कनेक्ट करता है, एक, एक जैसी चीज़ों को क्या करता है, जोड़ता है। तो इसलिए हम जो है पुअर और ऑनेस्ट जो हमारे क्या है एडजेक्टिव्स हैं, दोनों को जोड़ रहा है, तो इसीलिए हम इसको क्या किस कैटेगरी में डालेंगे, कोऑर्डिनेटिंग Conjunction की कैटेगरी में डालेंगे। इसी प्रकार से आगे वाला सेंटेंस भी आप देख सकते हैं, he speaks loudly and fluently. अब लाउडली और फ्लुएंटली एडवर्ब्स हैं, दोनों एडवर्ब्स को इसने जोड़ा है, तो क्या है, दोनों की क्या है, सेम क्वालिटीज हैं, ठीक है, तो इसलिए हम जो है क्या कहेंगे, एंड को जो है हमारा कोऑर्डिनेटिंग Conjunction जो है एक तरीके से कहेंगे, ठीक है। फिर हम बात करते हैं जो हमारी कोऑर्डिनेटिंग Conjunction है उसके चार टाइप्स होते हैं। कोऑर्डिनेटिंग Conjunction के कितने टाइप होते हैं, चार टाइप होते हैं। कम्युलेटिव या कप्यूलेटिव। कम्युलेटिव या कप्यूलेटिव Conjunction में हम किस किस को शामिल करते हैं, and, both and, uh, both and, and अकेला और एंड बोथ एंड यूज किया जाता है। इनके बीच में कोई वर्डिंग भी आती है, जब हम आगे चैप्टर को बढ़ाएँगे या एक्सरसाइजेस करेंगे तब आपको बड़े अच्छे तरीके से समझ में आएगा और पहले भी पता होगा आपको। As well as, no less than, not only but also, in conjunctions को, इनके अलावा कोई और भी हो सकता है, लेकिन इतने काफ़ी हैं ध्यान रखने के लिए। इनको हम कम्युलेटिव या कप्यूलेटिव कंजंक्शंस कहते हैं। दूसरा है हमारा अल्टरनेटिव या डिसजंक्टिव Conjunction. सर नाम दोनों याद रखने पड़ेंगे। जी हाँ, आपको नाम जो है दोनों याद रखने पड़ेंगे या ध्यान रखने पड़ेंगे कि ये किस प्रकार की हमारी कंजंक्शंस है। छोटे लेवल पे हम जो है बच्चों को जब पढ़ाते हैं एट्थ क्लास तक सारी चीज़ें आ जाती हैं ग्रामर की। नाइन्थ क्लास के बाद रिपीटेड होते रहते हैं टॉपिक्स, ठीक है। एट्थ क्लास तक हम सब कुछ पढ़ चुके होते हैं। देखिए आजकल की जो बच्चों की जो आज सिलेबस है ना, आज के टाइम पे सब कुछ आ जाता है एट्थ क्लास तक, ठीक है। आगे तो वो एक्सपेंड होता जाता है। तो डिसजंक्टिव या अल्टरनेटिव कंजंक्शंस हैं हमारे, और आइदर और, नाइदर नोर, अदरवाइज और एल्स। फिर है हमारा एडवर्सेटिव। एडवर्सेटिव Conjunction है हमारा, उसमें हम जो है किस किस को शामिल कर, इसमें हम जो है किस किस को शामिल करते हैं, but, still, yet, nevertheless, whereas, while या ओनली। इलेटिव जो है फोर्थ जो है टाइप होता है कोऑर्डिनेटिंग Conjunction का।
For, therefore, so, frequently, consequently. तो यहाँ पे जो हमारा देयरफॉर है वो दो कंजंक्शंस में आपका जो है एक तरीके से कभी-कभी शामिल कर लिया जाता है, ठीक है। तो उसको जो है देख लेना, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, ये जो है कोऑर्डिनेटिंग conjunction जो है फर्स्ट टाइप होता है हमारे कंजंक्शंस का, पहली बात तो ये है। दूसरी बात क्या है, जो हमारी कोऑर्डिनेटिंग conjunction है उसके चार टाइप्स हैं, इलेटिव, एडवर्सेटिव, कम्युलेटिव या कपुलेटिव, अल्टरनेटिव या डिसजंक्टिव, ठीक है। अब इसको अल्टरनेटिव या डिसजंक्टिव क्यों कहते हैं, है ना, बात है ना, आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये जो सारे के सारे जो कंजंक्शंस हैं ये क्या करते हैं, एक तरीके से चॉइस देते हैं हमें। और अल्टरनेट का मतलब क्या होता है, चॉइस होता है, ठीक है। अल्टरनेट का मतलब क्या होता है, चॉइस होता है, ठीक है। तो इसलिए हम जो है इनको अल्टरनेटिव या फिर डिसजंक्टिव कंजंक्शंस कहते हैं। फिर इनके बारे में थोड़ी सी डिटेल भी दी गई है, उनको भी देख लेते हैं, ठीक है। कम्युलेटिव या कपुलेटिव conjunction किसको कहते हैं, इनके बारे में जरूर से बताया गया है। ये वे कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस होते हैं जो एक स्टेटमेंट को दूसरे स्टेटमेंट से जोड़ते हैं, और इनको हम कपुलेटिव या फिर कम्युलेटिव जो है कंजंक्शंस कहते हैं। जैसे कि इसमें कंजंक्शंस हम ऊपर पढ़ चुके हैं कि कौन-कौन से होते हैं। जैसे एंड है, trust in God and do the right. अब देखो trust in God and do the right, ये दोनों के दोनों जो है क्या है, एक स्टेटमेंट है एक तरीके से, भगवान में विश्वास करो और बस अच्छा काम करते रहो, या अपनी तरफ से अपना काम करते रहो और भगवान में विश्वास रखो, जो भी होगा अच्छा ही होगा। बट इन दोनों चीज़ों को किसने जोड़ा, एंड ने जोड़ा। तो इसीलिए एंड को हम क्या कहेंगे, एक कम्युलेटिव या कप्युलेटिव conjunction कहेंगे। क्यों? क्योंकि ये दो स्टेटमेंट्स को जोड़ रही है। बोथ एंड में she was fined and imprisoned. अब क्या है कि उसको फाइन किया गया और उसी को इम्प्रिजन किया गया, है ना। शी वॉज फाइंड और शी वॉज इम्प्रिजन, इन दोनों चीजों को, इन दोनों स्टेटमेंट्स को क्या किया है, बोथ और एंड ने क्या कर दिया, जोड़ दिया, है ना। अब एंड के दोनों साइड में एक जैसी चीजें होती हैं, ये देखिए एक जैसी चीजें हैं, ठीक है। तो ये जो है ध्यान रखने वाली बातें हैं। दूसरे प्रकार के कंजंक्शंस की बात करते हैं, अल्टरनेटिव या डिसजंक्टिव कंजंक्शंस। क्या होता है कि ये वो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस होते हैं जो दो अल्टरनेटिव्स यानी कि दो जो चॉइसेस होती हैं हमारे पास, जो विकल्प होते हैं, उनको जो है प्रोवाइड करते हैं हमारे सामने। वो हमारे ऊपर जो है डिपेंड करता है कि हम किसको चॉइस करते हैं या किसका चुनाव करते हैं। तो इस प्रकार के कंजंक्शंस जो है हमारे क्या होते हैं, अल्टरनेटिव या डिसजंक्टिव कंजंक्शंस होते हैं।
नाइदर और nor, neither a borrower nor a lender to be, मतलब ना तो बोरोवर बनना चाहिए और नो ना ज़्यादा देने वाला बनना चाहिए, ठीक है, बीच का सिस्टम जो है रखना चाहिए। तो इन दोनों के बीच में जो है क्या किया, चॉइस दी, ठीक है, नोर ने, नोर ने जो है चॉइस एक तरीके से दे दी, ठीक है। वर्क हार्ड एल्स और otherwise you will not pass. देख ले भाई, मेहनत कर ले, नहीं तो तू पास नहीं होगा भाई, पक्की बात है, तू पास नहीं होगा। मेहनत करना और पास होना, ठीक है, दोनों के बीच में, सॉरी, पास होना और फेल होना, दोनों के बीच में जो है एक तरीके से अल्टरनेट यानी कि चॉइस जो है आपको दी गई है। एडवर्सेटिव कंजंक्शंस वो कंजंक्शंस होते हैं जो क्या करते हैं, दो स्टेटमेंट्स के बीच में क्या करते हैं, अपोजिशन या कंट्रास्ट यानी कि विरोध यानी कि डिफरेंस जो है पैदा करते हैं या डिफरेंस को जो है एक्सप्रेस करते हैं। उस प्रकार की कंजंक्शंस को हम क्या कहते हैं, एडवर्सेटिव कंजंक्शंस कहते हैं। कैसे, बट ही ले लो, ठीक है, he is slow but he is steady. अब यहाँ पे दो स्टेटमेंट्स को भी जोड़ा है, बट ने ही जोड़ा है, लेकिन दो, जो है ये क्या कर रहा है, ये दोनों चीज़ों को जोड़ जरूर रहा है, बट क्या कर रहा है, दो अपोजिट चीज़ें हैं। देखिए स्लो है बट स्टेडी है, ये स्लो और स्टेडी एक दूसरे के कंट्रास्ट हैं, विरोध हैं, विरोधी हैं एक दूसरे के, ठीक है। तो इसलिए इन दोनों स्टेटमेंट्स के बीच में एक विरोधाभाव को जो है क्या किया गया है, एक्सप्रेस किया गया है। हम्म? इसी प्रकार से इसलिए हम जो है इसको एडवर्सेटिव conjunction का नाम जो है देंगे। She is beautiful well whereas या while her friends are ugly. अब ब्यूटीफुल और अगली के बीच में जो है डिफरेंस जो है दिखाया गया है हमें, ठीक है, और पूरी स्टेटमेंट में ये चीज़ जो है दी गई है। ओनली वाला देख लीजिए, he was all right only he was fatigue. क्या है कि ऑल राइट और फैटिग के बीच में जो है क्या किया गया है, कंट्रास्ट एक तरीके से दिया गया है। उसके बाद फोर्थ टाइप की बात करते हैं, इलेटिव कंजंक्शंस। ये वे कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस होते हैं जो इन्फेरेंस यानी कि निष्कर्ष जो है एक तरीके से निकालते हैं, और इलेटिव कंजंक्शंस में हम इनको इंक्लूड करते हैं। Four, she will pass for she works very hard. वो जो है पास हो जाएगी, क्यों हो जाएगी पास, क्यों हो जाएगी पास, इस चीज़ ने बताया she works very hard because वो uh, मेहनत करती है, कठिन मेहनत करती है, वो इसलिए पास होगी। रिजल्ट निकलेगा किस चीज़ का, जो इस conjunction के बाद दिया हुआ होगा, जो इलेटिव conjunction के बाद दिया हुआ होगा। जैसे कि she was found stealing and therefore she was arrested. वो क्या करती हुई मिली थी? चोरी करती हुई मिली थी, ठीक है। और इसलिए उस बात का रिजल्ट क्या निकला फिर, इसमें रिजल्ट जो है पीछे दिया गया है, she was arrested, उसको अरेस्ट कर लिया गया क्योंकि वो चोरी करती हुई मिली थी ना, तो उसका रिजल्ट क्या हुआ, उसको अरेस्ट कर लिया गया। ये हमारे चार टाइप्स थे कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस के, ठीक है। अब हम बात करते हैं अपने सबऑर्डिनेटिंग conjunction की। सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस में जो है हम किसको शामिल करते हैं, क्या कहते हैं, किस प्रकार से इसको जानते हैं। As, because, since, if, though, although, that, before, after, till, until, unless, whether, less, as if, in case, so that, as long as, as soon as, which, when, और हम इसमें शामिल करते हैं where, why, how, as though. इन सबको हम सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस कहते हैं। और सपोर्ट, सपोर्ट होता है, सबऑर्डिनेट का मतलब सपोर्ट होता है, यानी कि डिपेंड होना, एक चीज़ का दूसरी चीज़ के ऊपर डिपेंड होना, उसमें जो है हम, अ, उस प्रकार की चीज़ों को या बातों को हम क्या कहते हैं, सबऑर्डिनेट कहते हैं, ठीक है। इसमें सबऑर्डिनेट क्लोज भी होता है, ठीक है, और कोऑर्डिनेटिंग जो है कंजंक्शंस और सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस भी होती हैं। तो सबऑर्डिनेट मतलब सपोर्ट की ज़रूरत है उस चीज़ को। अब इसमें क्या होता है, इसमें जो है सबऑर्डिनेट क्लोज जो है वो प्रिंसिपल क्लोज के ऊपर डिपेंड होता है। यहाँ पे क्लोज का भी मैटर कुछ ना कुछ जो है आ जाता है। अब क्लोज होते हैं दो प्रकार के, ठीक है, एक तो सबऑर्डिनेट क्लोज या प्रिंसिपल क्लोज, सॉरी एक तो मेन क्लोज या प्रिंसिपल क्लोज, अरे क्लोज हो गया प्रिंसिपल क्लोज या मेन क्लोज, दूसरा होता है सबऑर्डिनेट क्लोज या फिर डिपेंडेंट क्लोज, ठीक है। ये दो दो नाम होते हैं ना, कंफ्यूजन की बात हो जाती है कई बार, ठीक है। कई बार हम बताना चाहते हैं कुछ और निकल जाता है कुछ, गड़बड़ भी हो जाती है कई बार। अब देखिए, अब सबऑर्डिनेट का मतलब होता है डिपेंड होना, तो इसका मतलब इसको हम किस में यूज करते हैं, जो हमारा डिपेंडेंट या फिर जो सबऑर्डिनेट क्लोज होता है उसके साथ हम इस conjunction को यूज करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, Bhavna was fined as she come, she came late. Bhavna को फाइन किया गया, ये हमारा प्रिंसिपल क्लोज है। एज शी केम लेट ये हमारा सबऑर्डिनेट क्लोज है, और इस ये सबऑर्डिनेट क्लोज है तो इसमें हम सबऑर्डिनेटिव conjunction का यूज करते हैं। अब हम थोड़ा सा क्लोज की तरफ चले जाते हैं। जो हमारा सबऑर्डिनेट क्लोज होता है या डिपेंडेंट क्लोज होता है उसमें किस conjunction का यूज किया जाता है, सबऑर्डिनेट conjunction का यूज किया जाता है। ये हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। वो कहते हैं ना गांठ बाँध लेना इस चीज की। फिर अब इसमें जो है सबॉर्डिनेट प्रिंसिपल क्लोज और सबॉर्डिनेट क्लोज मैं आपको बता चुका हूँ कि किसको जो है हम कहते हैं, ठीक है। वैसे जनरली मैं ऐसे ही भी बता देता हूँ आपको, जो हमारा प्रिंसिपल क्लोज होता है उसका एक इंडिपेंडेंट मीनिंग होता है, जो हमारा सबॉर्डिनेट क्लोज होता है उसका इंडिपेंडेंट मीनिंग नहीं होता है, वो डिपेंड रहता है प्रिंसिपल क्लोज के ऊपर। अब वापस Conjunction पे आ जाइए। Kinds of subordinative conjunctions total कितने हैं? एट हैं। देखिए हमने क्या पढ़ा, कंजंक्शंस, कंजंक्शंस के दो पार्ट, एक तो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस, एक सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शंस। कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस के चार पार्ट, सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शंस के आठ पार्ट। बस इतना ही आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। तो लास्ट जो है एट पार्ट्स देखते हैं अपने सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शंस के। इसमें जो है conjunction of time, subordinating subordinating conjunctions of time, cause और रीजन, रिजल्ट और consequence, purpose, condition, consequence, concession और कंट्रास्ट, कंपैरिजन और एक्सटेंट और मैनर। ये आठ जो है टोटल हमारे पार्ट्स होते हैं सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शंस के। अब बारी बारी इनके बारे में जो है जानने की कोशिश करते हैं। देखिए जो चीज़ जैसे एडवर्ब में होता है ना, adverb of time, adverb of place, same वही चीज़ जो है यहाँ पे भी हमें देखने को मिलती है। कैसे? Conjunction ऑफ टाइम की बात करते हैं, ये जो है adverb of adverb clauses of time को इंट्रोड्यूस करते हैं, यानी कि ऐसी Conjunction का यूज़ किया जाएगा जो टाइम के बारे में बताएगी। कहने का मतलब ये है, जैसे बिफोर है, आफ्टर है, सिंस है, till, until, as soon as, while, ये सब किसके बारे में बात करती हैं? टाइम के बारे में, ठीक है। इसीलिए सबॉर्डिनेटिंग Conjunction ऑफ टाइम जो है इनको कहते हैं। एग्जाम्पल भी देख लीजिए, she had died before she reached 25, वो जो है जा चुकी थी किस चीज से पहले, किस समय से पहले, जब तक कि वो 25 की होती उस समय से पहले, ठीक है। एक और एग्जाम्पल देख लीजिए किसी और Conjunction का, I I will leave as soon as you come, मैं जो है जल्दी निकल पड़ूँगा जैसे ही तुम जो है पहुंचोगे, ठीक है। जैसे ही इस समय यहाँ पे भी फॉर एग्जांपल यहाँ पे भी क्या निकल के आ रहा है, टाइम निकल के आ रहा है, तो इसलिए हम Conjunction ऑफ टाइम जो है इसको हम कहते हैं। दूसरे नंबर पे कॉज या रीज़न की बात करते हैं। इसमें रीज़न या कॉज को डिनोट किया जाएगा, बिकॉज, सिंस, एज, ये सब जो है हमारे रीज़न को भी डिनोट करते हैं। I love her because she loves me, अब मैं उससे प्रेम करता हूँ, क्यों करता हूँ? क्योंकि वो भी मुझसे प्रेम करती है, ये रीज़न बताया इसने।
अगर वो नहीं करती होती तो ये भी नहीं करता होता स्टेटमेंट के हिसाब से, तो यही पता चल रहा है। He will go there since you desire it. अब यहाँ पे क्या है कि वो वहाँ पे जाएगा, क्यों? क्योंकि आप जो है चाहते हैं, आपकी इच्छा है वहाँ पे जाने की, ठीक है, तो इसीलिए वो जो है वहाँ पे जा रहा है, वरना उसका कोई मन नहीं है। यही इससे कंक्लूजन निकल के आ रहा है। तीसरा जो टाइप है रिजल्ट और कॉन्सिक्वेंस का है। इसमें क्या होता है, हम क्या करते हैं, किसी भी रिजल्ट या फिर कॉन्सिक्वेंस को इंट्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम क्या करते हैं, दैट की बात करते हैं। He was, he was so intelligent, वो जो है बहुत इंटेलिजेंट है, that he won the first prize. उस बात का रिजल्ट क्या निकला कि वो इंटेलिजेंट है, वो इंटेलिजेंट है, इस बात का रिजल्ट क्या निकला, इस बात का रिजल्ट ये निकला कि उसने जो है फर्स्ट प्राइज जो है जीता। Conjunction ऑफ पर्पस, इसको हम, अ, जो है इसमें क्या करते हैं, किसी भी पर्पस को बताते हैं। जैसे कि सो that वाले को देखिए, he worked hard so that he might pass. वो जो है कठिन मेहनत किया उसने, क्यों किया उसने कठिन मेहनत, क्यों? क्योंकि वो पास हो सके, इसलिए उसने कठिन मेहनत किया, ठीक है। दैट वाला देखिए, we eat that we may live, हम खाते हैं, क्यों खाते हैं, उसका उद्देश्य क्या है, उसका मतलब क्या है, ताकि हम जिंदा रह सकें, इसलिए हम खाते हैं। तो हम क्या करते हैं, that, so that, lest, in order that, ये हमारे Conjunction ऑफ पर्पस होते हैं, या आप पूरा कहें तो सबॉर्डिनेटिव Conjunction ऑफ, अ, जो है पर्पस ये हमारे होते हैं। फिफ्थ टाइप की बात करेंगे तो Conjunction ऑफ कंडीशन, यहाँ पे कंडीशन का पता चलता है, इफ, एज इफ, अनलेस, अ, या फिर प्रोवाइडेड that, ये सब जो है हमारे कंजंक्शंस होते हैं जो हमारे कंडीशंस के बारे में बात करते हैं। कैसे? अ, जैसे कि ही विल, अ, डिसमिस यू, वो आपको डिसमिस कर देगा, अ, यदि, अ, if you are late again, अगर आप दोबारा लेट आए तो। ये कंडीशन है, अगर दोबारा लेट आया तो उसका आपको ये जो है खामियाजा भुगतना पड़ेगा। He can not be, uh, pardoned unless he confesses his fault, उसको जो है माफ़ नहीं किया जा सकता, ठीक है, उसको माफ़ नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं किया जा सकता? क्योंकि उसने कन्फेस कर लिया उसकी गलती, या उसको माफ़ भी किया जा सकता है, स-, अ, नहीं किया जा सकता, can not है, है ना। तो किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है, वो इम्पोर्टेंट नहीं है। हमारे यहाँ पे Conjunction के ऊपर फोकस करना इम्पोर्टेंट है। क्या है कि उसने जो है कन्फेस कर लिया है, ठीक है, उसने क्या कर लिया है, कन्फेस कर लिया है, ये कंडीशन बताई है उसने, ठीक है। बात करते हैं हम अपने नेक्स्ट जो कि कंट्रास्ट या फिर कंसेशन के बारे में बात करेगा, जिसमें हमें, अ, कंजंक्शंस जो है हमारे तीन चार हैं जो बताते हैं। ऑल दो हो गया, दो हो गया, हाउ एवर हो गया, ठीक है। He is an honest man although he is poor, वो बहुत ही ईमानदार व्यक्ति है, जबकि वो क्या है, एक गरीब आदमी है, ठीक है। वो गरीब आदमी होते हुए भी बहुत ज़्यादा ईमानदार पर्सन है। दो है, he is not contented though he is poor, वो जो है कभी भी कॉन्टेंट नहीं करता, क्यों, क्यों, क्यों नहीं करता? उसके अंदर एक ईमानदारी का गुण है, हालाँकि वो पुअर पर्सन है, एक गरीब व्यक्ति है, ठीक है। तो हाउ एवर का देख लीजिए, ही will never pass, वो कभी भी पास नहीं हो सकता। भाई क्यों नहीं हो सकता? However hard, however hard he may try, उसने बहुत, अ, जो है ट्राई तो किया बट वो मुझे नहीं लगता कि वो पास जो है हो सकता है, है ना। तो एक दूसरे के जो है कंट्रास्ट में बात कर रहा है या कंसेशन में एक दूसरे के बात कर रहा है। बात करते हैं सबॉर्डिनेटिव कंजंक्शंस ऑफ, अ, कंपैरिजन की। इसमें कंपैरिजन करेगा, चाहे वो then के साथ करे चाहे एज के साथ करे, ठीक है। He is as clever as I, और इसमें क्या कर दिया इसने, ही और आई के बीच में जो है क्या कर दिया इसने, आ, हमारा, अ, जो है क्या कर दिया, कंपैरिजन कर दिया। अब यहाँ पे मैं आपसे पूछना चाहूँगा, चलो मैं एक बात बता देता हूँ, एक बात आपसे पूछ लेता हूँ। यहाँ पे दो एज लिखे हुए हैं, क्लियर है, दोनों एज को आप कंजंक्शंस में भी, अ, जो है काउंट करते हैं, क्लियर है। बट ओरिजिनल conjunction हमारा ये वाला है, लास्ट वाला, ये वाला, ठीक है। तो ये क्या है, इसका पार्ट ऑफ स्पीच क्या है, मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है आपने, ठीक है। शायद मैं इस चैनल पे कई बार बता चुका हूँ और पहला जो Skill IQ Education था उस पे तो मैं बहुत ज़्यादा बार इस बात को बता चुका हूँ, ठीक है। लास्ट conjunction की बात करते हैं, एक्सटेंट और मैनर की बात करते हैं हम इसमें, ठीक है। और एज हो गया, अकॉर्डिंग एज हो गया, जैसे कि man will rap as they show, है ना, वो जो है मैन जो है रैप कर सकते हैं, जैसे कि, अ, उनके देखने से पता चलता है, है ना, उनके जानने से पता चलता है, ठीक है। तो मुझे आप कमेंट में बताएँगे कि शो का मतलब क्या होता है। दो क्वेश्चंस लगातार। अकॉर्डिंग एज का मतलब क्या होता है, he chose the conditions according as they were fit, मतलब वो कंडीशंस चूज करेंगे, किस हिसाब से कंडीशन चूज करेंगे, कौन से तरीके से कंडीशन चूज करेंगे, जैसे ही जो ज-, ऐसी कंडीशंस को चूज करेंगे वो जिसमें वो क्या करते होंगे, अपने आप को वो फिट पाते होंगे या फिट देख रहे थे वो अपने आप को, उस प्रकार की कंडीशंस को वो क्या करेंगे, चूज करेंगे, ठीक है। नोट में दिया गया पॉइंट नंबर फर्स्ट करके, till, since, for, after, but, before, इन सबको हम प्रेपोजिशंस और कंजंक्शंस के रूप में यूज करते हैं। देखिए इनको हम प्रेपोजिशंस में मानते हैं और इनको हम कंजंक्शंस भी मानते हैं। फिर हमारा क्या आता है, देखिए यहाँ तक हमारे एट जो है पार्ट्स जो है कवर हैं और इसमें आप एग्जांपल्स भी देख सकते हैं इनका कि किस तरीके से हम इन वर्ड्स को कंजंक्शंस में जानते हैं और किस तरीके से हम इनको अपने प्रेपोजिशंस में जानते हैं।
Stay till Friday. अब यहाँ पे स्टे टिल जो यूज़ किया गया है ये हमारा प्रेपोजिशन के रूप में यूज़ है, बट इसी सेंटेंस, इसी चीज़ को I shall stay here till you return. अब यहाँ पे जो है you return और I shall stay here, इन दोनों चीज़ों को इसने क्या किया है, जोड़ दिया है। इन दोनों सेंटेंसेस को इसने जोड़ दिया है, तो इसलिए ये यहाँ पे Conjunction है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे बताया गया है हमें, ठीक है, तो आप इसको देख सकते हैं। फिर बात करते हैं in order that, on condition that, even if, so that, provided that, as though, in as much as, in, uh, as well as, as soon as, as if. इनको हम कंपाउंड कंजंक्शंस कहते हैं। इनको कंपाउंड कंजंक्शंस क्यों कहते हैं? एक चीज़ ध्यान रखिए, एक चीज़ आई थी कंपाउंड नाउन, उसमें क्या था, जैसे मैंने लिख दिया ब्रदर इन लॉ, ठीक है, ब्रदर इन लॉ लिख दिया, ठीक है। तो हमारा इसमें क्या है, एक दो तीन, तीन इसमें वर्ड आए, तो इनको हमने इकट्ठा कर दिया, मतलब इसके क्या बनते हैं, एक, ठीक है, ठीक है। इसको हम क्या कहते थे, कंपाउंड नाउन कहते थे। इसमें भी देखिए प्रत्येक कंजंक्शंस में आपको दो से ज़्यादा या दो जो है आपको वर्ड्स देखने को मिलेंगे, इसीलिए इनको भी कंपाउंड कंजंक्शंस हम कहते हैं। अब यूज़ ऑफ कंपाउंड कंजंक्शंस भी देखना पड़ेगा, ये तो ज़रूरी हो जाता है। यूज़ ऑफ कंपाउंड कंजंक्शंस भी देखना पड़ेगा। फिर उसके बाद हम लास्ट पार्ट, जो दूसरा पार्ट होगा, उसमें हम पढ़ेंगे some important rules of conjunctions, ठीक है, उसमें हम पढ़ेंगे इस चीज़ को, ठीक है। तो देखिए हम बात करते हैं सबसे पहले यूज ऑफ कंपाउंड कंजंक्शंस का। सेंटेंसेस ही दे रखे हैं बस, ज़्यादा कुछ बड़ी बात नहीं है यहाँ पे। फिर भी अगर कोई दिक्कत लगती है तो आप मुझे बताइएगा ज़रूर, ठीक है। उसके लिए सेपरेट वीडियो बना देंगे दो तीन मिनट का, या उससे भी समझ में नहीं आएगा तो हम बोर्ड पे जाके बनाएँगे, कोशिश करेंगे आपको समझाने की, ठीक है, अपनी तरफ से भरपूर कोशिश करेंगे, ठीक है। तो कंपाउंड कंजंक्शंस है in order that the notice was published in order that all might know the facts, on condition that the principal will forgive him, on condition that he does not repeat the offence. देखिए दो सेंटेंसेस दो कंजंक्शंस के साथ मैंने पढ़े। दूसरे वाला सेंटेंस देखिए, ऑन कंडीशन that, इस शर्त पर कि, इस शर्त पर कि, इस शर्त पर कि प्रिंसिपल ने जो है उसको माफ कर देगा, उसको प्रिंसिपल सर माफ कर देंगे। कौन सी बात पे? कि वो उस गलती को दोबारा रिपीट नहीं करेगा, वो उस गलती को दोबारा नहीं करेगा। इस बात का प्रॉमिस दे दे भाई, तेरे को है ना माफ कर दिया जाएगा, तेरे को कोई भी जो है, दिक्कत नहीं होगी या तेरे को स्कूल से नहीं निकाला जाएगा, ठीक है। इस तरीके की गलती दोबारा नहीं करेगा, इस बात का प्रॉमिस दे दे। तो ऑन कंडीशन that ये हमारी पूरी की पूरी Conjunction हो गई। हम इसको ये नहीं कह सकते कि यहाँ पे that condition है, सॉरी Conjunction है, यहाँ पे ऑन कंडीशन that ये पूरा का पूरा जो है Conjunction का जो है हमारा पार्ट होगा। फिर हम बात करते हैं कोरिलेटिव कंजंक्शंस की। कोरिलेटिव Conjunction एक तीसरा टाइप होता है कंजंक्शंस का, ठीक है। कोऑर्डिनेटिंग, सुबॉर्डिनेटिंग और कोरिलेटिव, ठीक है, तीन पार्ट्स होते हैं। मेन पार्ट्स होते हैं दो, सुबॉर्डिनेटिव कंजंक्शंस और जो है हमारा, अ, कोऑर्डिनेटिव कंजंक्शंस, ठीक है। और ये को कोरिलेटिव Conjunctions जो है तीसरा पार्ट जो है यहाँ पे होता है। आइदर और, neither nor, not only but also, उन्हीं में से कुछ ना कुछ जो है इसमें आते हैं। ये जो है कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस की श्रेणी में आते हैं, ये इन्होंने लिख भी दिया है। इसीलिए मैंने आपको ये कहा था कि जो कंजंक्शंस है हमारा उसके दो टाइप्स होते हैं, ठीक है, तीन टाइप्स नहीं होते हैं, दो टाइप्स होते हैं। इसीलिए हम जो है इन नाम जरूर ध्यान रखते हैं हम इसका कोरिलेटिव कंजंक्शंस का। कोरिलेटिव कंजंक्शंस को कहाँ कहाँ पे यूज करते हैं, ये कुछ टेन पॉइंट्स इसने बताए हैं। जैसे एक नाउन से दूसरे नाउन या प्रोनाउन से, एक प्रोनाउन से दूसरे प्रोनाउन या नाउन से जोड़ना है, एक एडजेक्टिव को दूसरे एडजेक्टिव से जोड़ना है, एक वर्ब को दूसरी वर्ब से जोड़ना है, एक एडवर्ब को दूसरे एडवर्ब से जोड़ना है, एक फ्रेज को दूसरे फ्रेज से जोड़ना है, एक सब्जेक्ट को दूसरे सब्जेक्ट से जोड़ना है, एक ऑब्जेक्ट को दूसरे ऑब्जेक्ट से जोड़ना है, या फिर एक कॉम्प्लीमेंट को दूसरे कॉम्प्लीमेंट से जोड़ना है। इस, इन सब सिचुएशंस के लिए हम जो है सारी कंजंक्शंस को यूज़ करते हैं, ठीक है। मेन बात तो है ये, इन सब चीज़ों के लिए हम सारी ही कंजंक्शंस को यूज़ करते हैं, तो इसलिए यहाँ पे इसका कोई ख़ास जो है इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। क्यों? क्योंकि हम जो है इसको, अ, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस की जो कैटेगरी है उसमें डालते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने बताया भी है, आप इसको देख भी सकते हैं, अगर दिक्कत आती है तो आप मुझे बता भी सकते हैं। यहाँ तक हमने कर लिया पार्ट नंबर फर्स्ट, 32 मिनट्स के अराउंड जो है ये पार्ट हमारा हो चुका है, इसीलिए माफ़ी चाहेंगे। पार्ट नंबर सेकंड में हम कवर करेंगे some important rules of conjunctions, ठीक है। ये जो है पार्ट्स या वीडियोस आपको कैसे लगते हैं, अ, वीडियोस को हमने काफ़ी स्पीड से रखा है, रूल्स ओनली वीडियोस फ़िलहाल जो है चल रहे हैं, फिर हम जो है एक्सरसाइज तो बनाते ही रहेंगे, ठीक है। तो thanks for watching, thank you so much, मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में। Thank you, thank you so much.